नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आकाश और आप देख रहे हैं doctor support चैनल। दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूं जिनकी सांस फूलती है, COPD asthma वाले पेशेंट्स के बारे में, उनको कैसे आगे अपनी लाइफ को और अच्छी तरह से वो जी सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं, आप जो आ, सबसे पहले जो आप गलती करते हैं इलाज लेने में, inhalers खींचने में सही आपको तरीका नहीं मालूम होता है, जिसकी वजह से आप inhalers खींचते हैं और फिर आके बाद में डॉक्टर को कंप्लेन करते हैं कि आपको inhaler खींचने से फ़ायदा नहीं हुआ। तो दोस्तों inhaler खींचने का सबसे सही तरीका है कि आप अपनी पूरी सांस को पहले बाहर छोड़ दें, उसके बाद उसको मुंह में डाल के पूरे अपने ज़ोर से अंदर खींचें। आप चिंता ना करें, मैं आपको प्रैक्टिकली करके ये बताऊंगा। तो उसको अंदर पूरा खींचने के बाद सांस को रोक के रखें, जितना देर तक आप सांस को रोक के रख सकते हैं, उसके बाद ब्रीदिंग चालू करें। तो देखिए ये सपोज आपका inhaler है, आप सांस को पूरी तरह से बाहर एक्सहेल कर दीजिए, फिर उसके बाद आप inhaler को खींचेंगे, उसके बाद आप सांस को अपनी रोक के रखिए कुछ देर तक, उसके बाद आप एक्सहेल करिए। तो दोस्तों ये सही तरीका है inhaler खींचने का, क्योंकि अगर आप जितनी ज़ोर से दवा को खींचेंगे उतनी वो अंदर तक जाएगी, उतनी वो आपके मेनली दवा फेफड़े में अंदर से अंदर तक जाना चाहिए। तो ज़्यादा ज़ोर से खींचने में वो फेफड़े में अंदर तक जाएगी और अच्छे से काम करेगी, और आप अगर बहुत आराम से खींचेंगे तो वो मुँह ही में जाएगी, गले तक जाएगी और बाहर निकल जाएगी। तो यही इसका कंसेप्ट है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप inhalers का इस्तेमाल करें। और दोस्तों दूसरी चीज़ है कि जो भी COPD asthmatics patient रहते हैं या फिर जिनको आईएलडी की दिक्कत होती है, जिनका फेफड़ा ख़राब हो, हो जाता है, उसमें जाले पड़ जाते हैं, आ, कुछ पार्ट फेफड़े का काम नहीं करता है। तो दोस्तों मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। छब्बीस ग्यारह का जब हमला हुआ था मुंबई पे, तो वहाँ एक कमांडो थे, उनका मुझे नाम तो नहीं याद आ रहा है, मगर उनका जो टाइटल था वो टियोशिया टाइटल था उनका। तो उनके सीने में कई गोलियाँ लगी थी, उनका फेफड़ा काफ़ी तरह से डैमेज हो चुका था और वो काफ़ी लंबे समय तक बेड रिडन हो गए थे, वो चल फिर भी नहीं पाते थे। मगर धीरे धीरे उन्होंने yoga स्टार्ट किया, ब्रीदिंग एक्सरसाइज शुरू की, अनुलोम विलोम और भी जितने भी ब्रीदिंग एक्सरसाइज होते हैं yoga में, सुबह एक एक घंटे और शाम को एक एक घंटे करना चालू किया। तो आज ये हालत है उनकी कि उनकी लंग की कैपेसिटी इतनी अच्छी तरीके से बढ़ चुकी है कि आज वो पचास पचास किलोमीटर तक की मैराथन तक करते हैं। तो दोस्तों आप भी इसका फ़ायदा उठा।